Hi friends, hello, welcome back to my channel Shri Mahakali daily updates. आज मैं आप लोगों के लिए एक नया डिश के साथ आया हूँ। आज है मैं बना रही हूँ मेथी की राइस। कैसे बनाते हैं मैं आज आप लोगों को शेयर करूँगी। मैंने थोड़ा सा ऑयल डाला, थोड़ा सा राई, जीरा, उड़द दाल और चना की दाल यहाँ पर मैंने ऐड किया है तेल में। और ये बहुत टेस्टी बनता है फ्रेंड्स। बच्चे लोग बारीक मेथी खाता नहीं है, फिर भी वो अपन अच्छे तरीके से बना के देने से बच्चे लोग अच्छे से खा जाते हैं। और यहाँ पर मैंने कड़ी पत्ता भी ऐड कर दिया। देखा कड़ी पत्ता कैसे चिड़चिड़ कर रहे हैं। और फिर मैंने दस मिर्ची लंबा छीला हुआ डाला, क्योंकि हम लोग थोड़ा स्पाइसी खाते हैं फ्रेंड्स, इसीलिए। और यहाँ पर मैंने अच्छे से उसको मिक्स करके लिया है। फिर अभी तीन लाल मिर्ची को टुकड़ा करके वो भी यूज़ किया है और थोड़ा सा हींग भी डाला है इसमें टेस्टी के लिए, बहुत अच्छी टेस्टी बनती है। और दो बड़ा कांदा भी अच्छे से लंबा में बारीक काट के लिया है मैंने। सी फ्रेंड्स, ये अच्छे से पकना चाहिए और इसको अच्छे से मिक्स करके लेने के बाद अपन डालेंगे यहाँ पर आ, साल्ट टेस्ट टेस्ट के लिए साल्ट और थोड़ा सा हल्द भी डाला है कलरफुल दिखने के लिए राइस। और यहाँ पर मैंने बारीक काटा हुआ स्प्रिंग ऑनियन का स्प्रिंग ऑनियन डाला है, वो भी बहुत टेस्टी होता है फ्रेंड्स। और पता भी नहीं चलेगा इसमें क्या अपन यूज़ किया और उसका टेस्टी भी नहीं लगेगा। हरा धनिया भी मैंने ऐड किया, बहुत कलरफुल दिखते हैं फ्रेंड्स, जितना चाहिए उतना। और एक बटाटा भी मैंने लिया है क्योंकि फ्राई राइस में बच्चे लोगों का बटाटा बहुत अच्छा लगता है। और अदरक लहसुन पेस्ट भी यूज़ किया है। और यहाँ पर मैंने और भी थोड़ा सा स्प्रिंग अनियन था फ्रेंड्स मेरे पास, वो भी पूरा का पूरा मैंने ऐड करके लिया है। और अच्छा से मैंने देखा यहाँ पर जीरा और लहसुन का कूट डाला है। पहले क्यों तेल में क्यों नहीं डाला कि वो जल जाएगा, जल्दी डालेगा, तो इसी के लिए ये सब अच्छे से फ्राई होने के बाद स्प्रिंग ऑनियन मैंने डाला है। सी फ्रेंड्स, यहाँ पर बारीक मेथी मैंने ग्यारह ग्यारह गिड्डी छोटी छोटी लिया है, उसको अच्छे से साफ़ करके लिया। फिर वो अच्छा से अभी मैं फ्राई करके लेती हूँ। जो फ्रेंड्स जो भी पहले बार मेरे चैनल को देख रहे हैं फ्रेंड्स, मेरे चैनल को लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो, कमेंट करो, बाजू का बेल आइकन प्रेस करना भूलना मत फ्रेंड्स। जो भी डिश मैं बनाती हूँ आप लोग भी आप लोग का घर पे यू ये डिश को कंपलसरी ट्राई करो और आप लोग को कैसे टेस्टी आया मुझे कंपलसरी शेयर कीजिए फ्रेंड्स। यहाँ पर मैंने थोड़ा सा जीरा और मेथी की पाउडर भी डाला है।
और अच्छे से मैंने इसको फ्राई करके ले रहे फ्रेंड्स। और एक स्पून तक करीब मैंने इसमें घी ऐड कर रही हूँ। घी से बहुत टेस्टी और स्वादिष्ट बनते हैं फ्रेंड्स। और बच्चे लोग के लिए अच्छा है, हेल्दी है। फिर वो घी डालने के बाद थोड़ा सा पकने दिया था फ्रेंड्स। बहुत यम्मी यम्मी टेस्टी थी ये राइस। और बच्चे लोग को तो पता भी नहीं चलेगा ये कौन सा सब्ज़ी डाला, इसमें क्या ऐड किया करके। देखा फ्रेंड्स, गरम गरम चावल भी मैंने रखे, पहला चावल बना के रखी थी, उसके बाद मैंने पोने का तैयार की थी। तो चावल भी सब उसमें ऐड कर रही हूँ मैंने, थोड़ा थोड़ा डाल के। एक ही बार डालेंगे तो अपना को क्वांटिटी में पता नहीं चलता है ना फ्रेंड्स, इसीलिए। तो फिर अभी मैंने इसको अच्छे से मिक्सअप करके ले रहे, तो और भी मुझे ग्रेवी था तो और थोड़ा सा चावल ऐड करके लिया, तो अच्छे से वेल एंड गुड मिक्स करके ले रही हूँ। बहुत कलरफुल था फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छा यम्मी यम्मी था ये राइस। और बच्चे लोग को पता नहीं चलेगा, अच्छे से खाएगा, क्योंकि इसको सब्जी बनाने से बच्चे हाथ भी नहीं लगाते। देखा फ्रेंड्स, अपना तो रेडी हो चुका। फाइनल टच में मैंने इसमें दो नींबू का रस यूज़ किया। वो नींबू का रस वो भी बहुत टेस्ट लाती है फ्रेंड्स। और लास्ट फाइनल टच में वापस थोड़ा सा मैंने खड़ी सॉरी हरा धनिया डाला है फ्रेंड्स। और अभी मैंने वापस इसको एक प्लेट में सर्व करके लेती हूँ फ्रेंड्स। बहुत अच्छा है, बहुत टेस्टी है। किसी को चाहिए तो सिंगदाना भी ऐड कर सकते हैं, वो आपका टेस्टी के ऊपर डिपेंड है। तो बहुत ही यम्मी यम्मी था फ्रेंड्स। यहाँ पर मैंने थंबनेल के लिए मैंने एक फ़ोटो खींचने के लिए मेरा इस सर्विंग प्लेट में ले रही थी फ्रेंड्स। सो देख लीजिए यहाँ पर बहुत ही अच्छा बना था, बहुत ही टेस्टी है। तो आप लोग कंपलसरी यूज़ करो ये Bharik मेthi तो अपने सेहत के लिए इस बहुत अच्छा है। और इसमें बहुत मेडिकल वैल्यूज़ होते हैं फ्रेंड्स, तो इसलिए आप लोग भी अपना बच्चे को ये राइस को खिलाओ, बहुत ही अच्छे बनते हैं friends. Thank you so much all of you. और बिना स्किप से वीडियो देखना friends. Thank you, bye bye friends.